नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं हूं सुनील राठौर, CMICS में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। साथियों, प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से हम यूनिट नंबर थ्री को कवर कर रहे हैं, जहां पर हम लास्ट क्लास में खनिज संसाधन के बारे में विस्तार से चर्चा कर चुके हैं। लास्ट की दो क्लास पूरी तरह से उसी को डेडिकेटेड है। आज की क्लास में हम प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत प्राकृतिक वन जो आपका लिखा हुआ है उस टॉपिक को कवर करेंगे। तो प्राकृतिक वन ना बोलकर हम इसे कहेंगे प्राकृतिक वनस्पति वाला टॉपिक, जिसके अंतर्गत हम वन के बारे में भी विस्तार से अध्ययन करेंगे। जो जो भी आपका संभावित प्रश्न होंगे उस पर भी हम चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे। कौन कौन से ऐसे प्रश्न पूछे गए वहां पर भी हम बात करते हुए चलेंगे। तो चलिए साथियों, बिना समय को जाया किए हम सीधे टॉपिक पर आते हैं और टॉपिक है आज आपका प्राकृतिक वनस्पति। और प्राकृतिक वनस्पति काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। कॉन्सेप्चुअल हम बात करेंगे यहाँ पर कि क्या आपको किस प्रकार से याद रखा जा सकता है और किस प्रकार से इसमें 2020 में पूछे गए प्रश्न पत्र की प्रकृति की तरह से कैसे प्रश्न बनते हुए नजर आ सकते हैं इस टॉपिक से। तो बात कर रहे हैं हम प्राकृतिक संसाधन। प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत जो टॉपिक है, पेपर नंबर आपका, पेपर नंबर नहीं कहेंगे, यूनिट नंबर थर्ड है। यूनिट थर्ड का जो आपका थर्ड नंबर, थर्ड पॉइंट है आपका, जहां पर लिखा हुआ है प्राकृतिक संसाधन। और प्राकृतिक संसाधन में हम खनिज को पढ़ चुके हैं, तो आज पढ़ेंगे हम वन। तो इसी को मैं आपको पढ़ाऊंगा किस टॉपिक के रूप में, प्राकृतिक, प्राकृतिक वनस्पति। अब प्राकृतिक वनस्पति में क्या-क्या चीजें पढ़ी जाएगी वो देखिए। प्राकृतिक वनस्पति में सबसे पहले तो हम जानेंगे कि आखिर यह वनस्पति होती क्या है। वनस्पति, ठीक है। इसके पश्चात प्राकृतिक वनस्पति क्या होती है, उसके पश्चात प्राकृतिक वनस्पतियों का वर्गीकरण, और दो प्रकार का वर्गीकरण, एक हॉरिजॉन्टल जिसे आप क्षैतिज वर्गीकरण बोलेंगे, क्षैतिज, और एक हो जाएगा वर्टिकल या ऊर्ध्वाधर। वर्टिकल, इसी को आप कहेंगे ऊर्ध्वाधर। क्लियर है? वर्टिकल या ऊर्ध्वाधर, ये आपका हॉरिजॉन्टल हो जाता है।
ठीक है, प्राकृतिक वनस्पति का वर्गीकरण। उसके पश्चात यहां पर हम देखेंगे एक करंट का इशू भी आपका आ जाता है, तो करंट के इशू के अंतर्गत हम भारत की भारत की वन स्थिति रिपोर्ट, वन स्थिति रिपोर्ट के बारे में चर्चा करेंगे। ठीक है, क्या बतलाती है आखिर ये भारत की वन स्थिति रिपोर्ट, लेटेस्ट वाली रिपोर्ट हम देखेंगे। ठीक है, तो लेटेस्ट वाली उन्नीस सौ चौरासी से प्रकाशित होती हुई आ रही है, तो इसी रिपोर्ट की हम चर्चा करेंगे। भारत वन स्थिति रिपोर्ट, किस राज्य की पोजीशन, वृक्षावरण, वनावरण, ठीक है, और फिर साथ में देखेंगे हम कि किस प्रकार से आप देखेंगे तो ज्वारी वन भी है, ज्वारी वन में आप सुंदर वन देखेंगे, मैंग्रोव वन देखेंगे, तो मैंग्रोव वन का कहाँ पर डेंसिटी ज़्यादा है, तो उन सारी चीज़ों की चर्चा अपन इसके अंतर्गत करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर एक वर्गीकरण तो मैंने लिख दिया कि प्राकृतिक वनस्पति का वर्गीकरण क्षैतिज और हॉरिजॉन्टल आधार पर है, लेकिन सबसे पहले हम जान लेते हैं कि वनस्पति और प्राकृतिक वनस्पति क्या होती है, फिर एक नॉर्मल ट्रेडिशनल क्वेश्चन पर अपन आ जाएंगे, ट्रेडिशनल टॉपिक पर आ जाएंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि प्राकृतिक वनस्पति से पहले वनस्पति होती क्या है। वनस्पति, ठीक है, तो वनस्पति में आप देखिएगा पेड़, चाहे उसको आप वृक्ष कहें, झाड़ी कहें, घास, बेल, ठीक है, बेल मतलब वो अमल, जैसे कि आपने देखा होगा अमर बेल होता है, ठीक है, ये सारी चीजें, घास, बेल आदि आदि के विभिन्न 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 प्रजाति समूह को, प्रजाति समूहों को वनस्पति कहा जाता है। ये सब क्या है, प्रजाति विभिन्नता है। तो इन सभी प्रजाति के समूह को ही आप क्या बोल रहे हैं, वनस्पति कह रहे हैं। तो सिंपल सी बात है कि विभिन्न प्रकार के जो विभिन्न प्रकार की प्रजातियां हैं, वृक्षों की हुई, झाड़ियों की हुई, या घासों की हुई, या बैलों की हुई, ठीक है, इन सभी प्रजातियों के समूह को आप वनस्पति के नाम से जानते हैं। और जब यह वनस्पति, जब यह वनस्पति बिना किसी, बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के, मानवीय हस्तक्षेप, हस्तक्षेप के स्वतः ही, स्वतः ही जलवायुविक, जलवायुविक दशाओं के अनुकूल उत्पन्न होती है, उत्पन्न होती है, तो इसी को क्या कहा जाता है? प्राकृतिक वनस्पति। इसका मतलब क्या हो गया? मानवीय हस्तक्षेप के माध्यम से जलवायविक दशा के अनुकूल, मतलब उसके साथ अनुकूलन करके, मतलब जिस प्रकार की जलवायु दशाएँ उसी प्रकार की वहां पर क्या होगी, वनस्पति होगी। तो जिस प्रकार का क्लाइमेट होगा उसी प्रकार की वनस्पति अगर स्वतः वहां पर उत्पन्न हो रही है तो वही क्या है आपकी प्राकृतिक वनस्पति। और वनस्पति क्या हो गया, प्रजातियों का समूह हो गया। तो इन प्रजातियों के समूह को जलवायविक दशा के साथ अनुकूलन करके स्वतः रूप से अगर ग्रो करेगी तो ये सभी चीजें क्या कहलाई जाएगी आपकी प्राकृतिक वनस्पति। तो प्राकृतिक वनस्पति को कैसे डिफाइन करना है वो मैंने आपको यहां पर बतला दिया है। अब ये जो प्राकृतिक वनस्पति है इसके वर्गीकरण का क्या आधार होता है वो देखते हैं। प्राकृतिक वनस्पति के वर्गीकरण, वर्गीकरण का आधार मेनली जो भी प्राकृतिक वनस्पति होती है उसे कई कारक प्रभावित करते हैं। जैसे कि अगर देखें यहां पर एक होता है आपका तापमान, ठीक है, एक तापमान होता है, ठीक है, आर्द्रता होती है, वर्षा होती है, ठीक है, और साथ ही साथ में अन्य कारक भी जिम्मेदार हो सकते हैं जैसे कि दाब। ये सभी क्या है आपके वायुमंडलीय कारक हैं, जिसे आप जलवायविक कारक भी बोल सकते हैं। इन्हीं सभी कारकों का एक समुच्चय प्रभाव क्या मिलेगा आपको वनस्पति के उत्पादन में या प्राकृतिक वनस्पति के ग्रो करने में। तो मैंने कहा कि प्राकृतिक वनस्पति के वर्गीकरण का जो प्रमुख आधार हमारे भारतीय संदर्भ में आपको देखने को मिलेगा वह दो आधार है। एक हो जाएगा आपका तापमान के आधार पर, तापमान के आधार पर, और दूसरा हो जाएगा आपका वर्षा की मात्रा के आधार पर, वर्षा की मात्रा के आधार पर। जो वर्षा की मात्रा के आधार पर आपको जो वर्गीकरण देखने को मिलेगा वह वर्गीकरण हो जाएगा आपका कौन सा, क्षैतिज वर्गीकरण, क्षैतिज या हॉरिजॉन्टल वर्गीकरण। जबकि तापमान के आधार पर आपको वर्गीकरण देखने को मिलेगा तो यह ऊंचाई के आधार पर आपको देखने को मिलेगा। किसके आधार पर? ऊंचाई को हम यहां पर मेनली ध्यान रखेंगे, ऊंचाई।
ठीक है, और ऊंचाई भी कितनी वो अपन आगे बात कर लेंगे। 900 मीटर से अधिक ऊंचाई पर ही हम तापमान के आधार पर वर्गीकरण को देखते हैं, क्योंकि जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाती है तो 165 मीटर की हाइट बढ़ने के साथ ही एक डिग्री सेंटीग्रेड ताप में कमी दर्ज होती है। इसी को आप क्या बोलते हैं, सामान्य ताप पतन दर। ठीक है, आपका जनरल जो जनरल होता है टेम्परेचर लैप्स रेट इसी को कहा जाता है कि 165 मीटर की हाइट पर बढ़ेंगे तो आपका तापमान में कितनी कमी आ जाएगी, एक डिग्री सेंटीग्रेड ताप में कमी दर्ज हो जाएगी। तो मैंने कहा कि ऊंचाई में वृद्धि के साथ जो तापमान में कमी आ रही है तो तापमान में कमी के कारण वनस्पति में भी अंतर देखने को मिलेगा। तो मैंने कहा कि तापमान के आधार पर जो वर्गीकरण होता है उसी को आप कहेंगे ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण। क्लियर हुआ? अब ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण जो होता है, यहां पर सिंपल में इतना लिखूंगा कि तापमान के आधार पर जो ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण होता है वहां पर वनस्पति का जो विकास होगा वो कहां से आपका होगा, उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय वनस्पति या सदा, ये सदाबहार तो हम लिखेंगे वर्षा के आधार पर, उष्णकटिबंधीय वनस्पति से लेकर टुंड्रा वनस्पति, वनस्पति तक प्राकृतिक वनस्पति का, का विकास देखा जाएगा। अभी चार्ट बनाएंगे इसका अपन, ठीक है। बस मैंने आपका फर्स्ट वाला लिख दिया इसमें उष्णकटिबंधीय वनस्पति, और न्यूनतम तापमान तक अगर पहुंच गए तो हमें कौन सी वनस्पति मिल जाएगी, टुंड्रा वनस्पति, ठीक है। अधिकतम तापमान पर हमें उष्णकटिबंधीय वनस्पति और न्यूनतम तापमान तक पहुंच जाएंगे तो आपको कौन सी मिल जाएगी, टुंड्रा वनस्पति। और अगर इसी को हम वर्षा की मात्रा के आधार पर क्षितिज वर्गीकरण देखेंगे तो आपको किस वनस्पति से किस वनस्पति तक, इसका मतलब अधिकतम वर्षा वाले क्षेत्र से हमें न्यूनतम वर्षा वाले क्षेत्र की ओर जाना है तो किस प्रकार की वनस्पति का एक विकास क्रम दिखेगा, तो आपको दिखेगा यहां पर उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय सदाबहार, सदाबहार वनस्पति, वनस्पति से लेकर मरुस्थलीय, मरुस्थलीय वनस्पति तक प्राकृतिक वनस्पति का, प्राकृतिक वनस्पति का विकास क्रम दिखाई देगा।
कैसे? उष्णकटिबंधीय सदाबहार, उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती, उष्णकटिबंधीय सवाना, उष्णकटिबंधीय कटीली, उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय। इस प्रकार से वर्षा की मात्रा जैसे जैसे कम होती चली जाएगी, वनस्पति का विकास क्रम मैंने अभी जैसे ही बोला आपको, उस क्रम में आपको दिखाई देगा। और वही तापमान के आधार पर अपन वर्गीकरण देखेंगे, उस वर्गीकरण को कहा जाएगा ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण। और ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण में आपको मिलेगा सबसे पहले उष्णकटिबंधीय वनस्पति, उसके पश्चात मिलेगा आपको उष्णकटिबंधीय शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति, उसके पश्चात मिलेगा आपको समशीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति, फिर आपको मिलेगा टेगा टुंड्रा वनस्पति। यह मिलेगा आपको किस आधार पर? तापमान के आधार पर ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण। क्लियर हुआ? तब इसका एक चार्ट बनाते हैं, चार्ट के आधार पर इनको सारी चीजों को समझते हैं। सबसे पहले मैं आपको बतलाऊंगा वर्षा की मात्रा के आधार पर क्षैतिज वर्गीकरण। यहां पर हम लिखेंगे क्षैतिज वर्गीकरण किसका? प्राकृतिक वनस्पति का। प्राकृतिक वनस्पति का क्षैतिज वर्गीकरण। आधार क्या हो जाएगा? वर्षा की मात्रा। ठीक है, अब यहां पर एक चार्ट बनाते हैं, या फिर मैं यहां पर लिख रहा हूं वर्षा की मात्रा। ठीक है, वर्षा की मात्रा में यहां पर लिखेंगे 250 सेंटीमीटर से अधिक, दूसरा हो जाएगा 200 से 250 सेंटीमीटर, तीसरा हो जाएगा आपका 100 से 200 सेंटीमीटर, चौथा हो जाएगा 70 से 100 सेंटीमीटर, पांचवा हो जाएगा 40 से 60 सेंटीमीटर और सिक्स नंबर पर हो जाएगा 40 सेंटीमीटर से 40 सेंटीमीटर से कम वर्षा की मात्रा। ये वर्षा की मात्रा का एक वर्गीकरण आ गया। ठीक है, भारत में मुख्यतः या सामान्य तौर पर देखा जाए तो कर्क रेखा मध्य से होकर गुजरती है। उत्तर में हिमालय पर्वतीय क्षेत्र है जो साइबेरिया से आने वाली ठंडी धारा या ठंडी पवनों का प्रभाव भारत में पड़ने नहीं देती है। इसलिए हम मोटे तौर पर या सामान्य तौर पर कहेंगे भारत की जो जलवायु है उष्णकटिबंधीय प्रकार की जलवायु है। अब यहाँ पर आप ये मत दिमाग लगाइएगा कि बीच में से कर्क रेखा गुजर रही है तो उत्तर वाला तो शीतोष्ण कटिबंधीय होना चाहिए, उसके दक्षिण वाला उष्णकटिबंधीय होना चाहिए। लेकिन आपको थोड़ा सा एक ब्रॉड तरीके से अगर सोचेंगे तो भारत का अधिकांश भूभाग होगा उष्णकटिबंधीय जलवायु या उष्णकटिबंधीय मानसूनी प्रकार की जलवायु के अंतर्गत है। तो यहां पर एक शब्द कॉमन चलेगा, वह कौन सा होगा? उष्णकटिबंधीय। उष्णकटिबंधीय प्राकृतिक वनस्पति।
ठीक है, और कौन-कौन सी वनस्पति है यहां पर हम देखेंगे उसका उदाहरण। ठीक है, महोगनी को कहां रखेंगे, इबनी को कहां पर रखेंगे, रोजवुड को कहां रखेंगे, ठीक है, देवदार को कहां रखेंगे, रबड़ को कहां रखेंगे, सागवान, साल, ठीक है, आपका हो जाएगा नीम, बबूल, इन सबको किस श्रेणी के अंतर्गत रखा जाएगा वो यहां पर अपन एक कॉलम बना लेंगे। ठीक है, तो अब इधर देखिएगा, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि अगर वर्षा की मात्रा, वर्षा की मात्रा कितनी हुई, अगर वर्षा की मात्रा आपकी हुई 250 सेंटीमीटर से अधिक, तो भारत में से कौन-कौन से क्षेत्र है वो भी पता होना चाहिए। तो मैं लास्ट में आपको भारत का एक पूरा मैप बनाएंगे, वहां पर हम लिखेंगे कहां-कहां पर कितनी वर्षा होती है और कौन-कौन सी वनस्पति कहां-कहां पर होती है। ठीक है, तो 250 सेंटीमीटर से prelims की दृष्टि से आपको देखना है, तो ज्यादा डेप्थ में भी नहीं जाना है, ऊपरी तौर पर जो जो प्रश्न आपके बनते हैं उसी को पढ़ना है, बाकी मेंस में हम काफी विस्तार से इसको पढ़ेंगे। ठीक है, तो 250 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाला क्षेत्र होता है, इसे कहेंगे सदाबहार, सदाबहार वनस्पति। पर पूरा नाम क्या होगा? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति। उसके बाद अर्ध सदाबहार। और आपको ज्योग्राफी का एक कॉन्सेप्ट पता होगा, जहां पे वर्षा की मात्रा अधिक होती है वहां पर उससे पहले तापमान अधिक होना चाहिए, और जहां पर तापमान अधिक होगा वहां पर आर्द्रता भी अधिक हो जाती है, क्योंकि आर्द्रता अधिक हुई तभी वर्षा अधिक हुई है। ठीक है, तो एक दूसरे से कोरिलेट है, तापमान अधिक, आर्द्रता अधिक, आर्द्रता अधिक से वर्षा की मात्रा अधिक। तो यहां पर एक कॉमन वर्ड और यूज कर सकते हैं, आर्द्र। क्या बोलेंगे आप? आर्द्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति। ठीक है, पूरा नाम यहां पर लिख ही देता हूं एक बार में ताकि आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। आर्द्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति। क्लियर हुआ? इसी प्रकार से इसे क्या बोलेंगे? आर्द्र उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार, अर्ध सदाबहार, ठीक है, वनस्पति। इसके बाद जहां पर वर्षा की मात्रा 100 से 200 सेंटीमीटर के मध्य होगी वहां पर आपकी शुष्क वनस्पति आना स्टार्ट हो जाएगी, शुष्क वनस्पति। अब देखिए कॉमन वर्ड रहेगा इन दोनों में, कौन सा? शुष्क वाला। ठीक है, वो कौन सी? उष्णकटिबंधीय है, तो शुष्क उष्णकटिबंधीय है तो ये हो जाएगी आपकी पर्णपाती वनस्पति, ठीक है, और ये हो जाएगी आपकी जो पर्णपाती वनस्पति होती है, जो ग्रीष्म ऋतु में विशेष ऋतु जब आती है तो अपने पत्ते गिरा देती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पानी की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए, क्योंकि पत्तियां जब रहेगी, पत्तियां गिर जाएगी तो पेड़ को क्या पानी की आवश्यकता कम लग जाएगी। तो जब पानी की आपूर्ति कम होती है तो अपने क्या कर लेंगे, एक विशेष ऋतु में, जैसा कि ग्रीष्म ऋतु या आप कहेंगे बसंत ऋतु। अब क्या होता है, जैसे ही आपकी ठंड वाली या शीत ऋतु समाप्त होती है उसके बाद में पतझड़ शुरू हो जाता है, यही बसंत ऋतु होती है। और इसी समय आप देखिएगा आप कि इस समय सारे अधिकांश वृक्ष जो होते हैं वो अपनी पत्तियां गिरा देते हैं, तो हमें उसे क्या बोल देंगे, पर्णपाती। एक होता है आपका अर्ध पर्णपाती, ठीक है, अर्ध पर्णपाती, लेकिन यहां पर लिखूंगा मैं शुष्क सवाना वनस्पति। और एक और होता है आपका जो 40 से 60 सेंटीमीटर आपको वर्षा दिखेगी, वो हो जाएगी आपकी कौन सी, शुष्क कटीली वनस्पति। पूरा नाम लिख देते हैं यहां पर भी, शुष्क कटीली वनस्पति। और यहां पर आ जाएगा आपका लास्ट में मरुस्थलीय वनस्पति। क्लियर हुआ? अब मैंने आपको स्टार्टिंग में यहां पर एक बात लिखी थी कि वर्षा की मात्रा के आधार पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति से लेकर मरुस्थलीय वनस्पति तक विकास क्रम दिखाई देगा। और ये विकास क्रम देखिए, वर्षा की मात्रा जैसे जैसे गिरती जाती है तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति से लेकर आपको मिलेगा अर्ध सदाबहार, पर्णपाती, शुष्क सवाना, कटीली और मरुस्थलीय क्रम की वनस्पति संरचना देखने को मिलेगी। अब यहां पर कुछ एग्जाम्पल हम नोट करेंगे कि कौन-कौन सी वनस्पति किस-किस वर्ग के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। चलिए अब यहां पर हमें वनस्पति का वर्ग देखना है। यहां पर ये देखिएगा आप, मैंने 250 सेंटीमीटर से अधिक आर्द्र वनस्पति को रखा, आर्द्र सदाबहार, 250 से 200 सेंटीमीटर के बीच में हमने अर्ध सदाबहार, फिर 100 से 200 सेंटीमीटर के मध्य आप यहां पर आर्द्र शब्द का प्रयोग करके बतला सकते हैं कि ये आपका आर्द्र, ठीक है, इसको ऐसे ही पूरे नाम सबका लिख देते हैं ताकि आपको ये स्पष्ट हो जाएंगे सारी चीजें, फिर अपन एक एक करके लिखेंगे, ठीक है। यहां पर आप लिखिएगा सीधा आर्द्र पर्णपाती वनस्पति, ठीक है। फिर आपका 70 से 100 में हो जाएगा शुष्क, शुष्क पर्णपाती वनस्पति, ठीक है। फिर यहाँ पे एक वर्ग और यहाँ पर ऐड कर लेते हैं अपन, एक हो जाएगा आपका, क्योंकि 70 40 से 60 लिया तो 60 से 70 के बीच में एक वर्ग बनेगा, तो यहाँ पर वर्ग में आप लिखेंगे 60 से 70 सेंटीमीटर। ये आपका पांचवा वर्ग, ये छठा वर्ग और ये सातवां वर्ग। तो ये 70 सेंटीमीटर से कम, ठीक है, मतलब 60 तक, तो 70 से 60 सेंटीमीटर के मध्य मिलेगा आपको ये सवाना, सवाना वनस्पति। क्लियर हुआ? तो ये टेबल में मैंने आपके सामने सात प्रकार की प्राकृतिक वनस्पति के जिक्र किया है। अब यहाँ पर कौन-कौन से किस-किस के एग्जाम्पल है उसको देख लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। सबसे पहले आपको मिलेगा यहाँ पर महोगनी, आबूनस, इबनी कहा जाता है इसे, ठीक है, रबड़, ठीक है, ठीक है। रबड़ के बाद में इसमें एक और नाम हम लिखेंगे रोजवुड, ठीक है। तो ये चार प्रमुख नाम लिखे हैं, बाकी और भी अन्य नाम मिलेंगे आपको यहाँ पर, जैसे कि बांस वाला भी क्षेत्र इसी में मिल जाएगा, ठीक है। फिर देखेंगे हम अर्ध सदाबहार वनस्पति के अंतर्गत, तो इसमें मिल जाएगा आपको सबसे पहले साइडर होलक, साइडर होलक बेल, ठीक है। इसके बाद एक और नाम लिख लीजिएगा इसमें, एक हो जाएगा आपका केल, ठीक है। फिर आएंगे हम अर्ध पर्णपाती वनस्पति, ठीक है। भारत में सबसे ज्यादा कौन सी पाई जाती है भारत में, उसकी भी हम जिक्र करेंगे। तो ये वाली जो वनस्पति आपका यहाँ पर, जो शुष्क पर्णपाती वनस्पति भारत के संपूर्ण भूभाग में सबसे ज्यादा जो प्राकृतिक वनस्पति देखने को मिलती है वो कौन सी हो जाएगी आपकी शुष्क पर्णपाती वनस्पति सर्वाधिक। क्योंकि कभी कभार ऐसा प्रश्न पूछ लिया जाएगा आपसे, पांच ऑप्शन रहेंगे कि भारत में पाई जाने वाली प्राकृतिक वनस्पति सर्वाधिक क्षेत्र में विस्तृत कौन सी है, तो वो हो जाएगी आपकी शुष्क पर्णपाती, ठीक है। फिर यहां पर देखेंगे हम, यहां पर हो जाएगा आपका सागवान अर्ध पर्णपाती में, साल सागवान जिसे आप सागौन भी बोलते हैं, ठीक है। नीम हो जाएगा, आ, नीम तो आपका कहाँ चला जाएगा, कंटीली में, ठीक है। यहां पर लिखेंगे आप, एक और हो जाएगा आपका चंदन, ठीक है। ये तीन प्रमुख नाम याद रखिएगा। शुष्क पर्णपाती में लिखेंगे तो शुष्क पर्णपाती में आप लिखिएगा अमलतास, पलाश, तेंदु, तेंदु पत्ता, ठीक है, तेंदु पत्ता, एक और नाम लिखिएगा इसमें खैर, वो कत्था बनाया जाता है। फिर शुष्क कटीली वनस्पति में लिखिएगा बबूल, नीम, खेजड़ी, ठीक है, ये नाम हो जाएंगे। मरुस्थली में आपका हो जाएगा, ठीक है, मरुस्थल में अकासिया, ठीक है, और एक और नाम है आपका इसमें, वो लिखिएगा आप नागफनी, ठीक है। ये प्रमुख वनस्पति है जो किस वर्ग के अंतर्गत कौन सी आती है वो मैंने यहाँ पर नाम लिख दिया। अब सवाना वनस्पति में यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा है, इसका मतलब ये सवाना वनस्पति ये घास भूमि है। जैसे कि मैंने आपको जिक्र किया था, एक किया था हमने वृहद हिमालय तथा लघु हिमालय के मध्य पाए जाने वाली जो घास भूमि, जिसे आप कहेंगे शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, जहां पर हमने बात की थी कि जम्मू कश्मीर में इसे मर्ग के नाम से जाना जाता है, तो वहीं हिमाचल प्रदेश में बुंग्याल नाम से जाना जाता है। तो इसके क्षेत्रीय नाम है, ठीक है। तो जैसे कि अगर यहां पर अगले स्लाइड में मैं यहां पर कोट कर देता हूं कि शीतोष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय सवाना घास मैदान, तो यहां पर हमने स्थानीय नाम देखे, जिसमें आपने देखा सबसे पहले मर्ग, जो कि कहां पर है आपका हिमाचल प्रदेश में, और एक हो जाएगा आपका बुंग्याल, ठीक है। उसी प्रकार एक देखा आपने जिसे आप कहेंगे सो, आ, द्वार या दून, समतल घास की भूमि, समतल घास भूमि, जिसे आप दो नाम से जाना था हमने, एक हो जाएगा आपका द्वार, एक हो जाएगा आपका दून, ठीक है। और ये बुंग्याल आपका उल्टा लिख दिया है, यहां पर हो जाएगा जे एंड के और यहां हो जाएगा आपका हिमाचल प्रदेश। ये दोनों कहां पर है? ये आपका वृहद हिमालय प्लस लघु हिमालय के मध्य, ठीक है। जबकि द्वार और दून हो जाएगा लघु हिमालय प्लस शिवालिक हिमालय के मध्य।
क्लियर है? फिर से इस पर आ जाइए। तो यहाँ पर हमने सवाना घास के मैदान के बारे में चर्चा कर ली है। उष्णकटिबंधीय सदाबहार कौन है? अर्ध सदाबहार, अर्ध पर्णपाती, शुष्क पर्णपाती, कटीली झाड़ियाँ और मरुस्थलीय वनस्पति। मरुस्थलीय वनस्पति में ध्यान रखिएगा, जो ये अकासिया और नागफनी है, इनकी जड़ें अधिकतम गहराई तक होती है। आपसे पूछा जाएगा कि मरुस्थलीय क्षेत्र में या मरुस्थलीय क्षेत्र में पाई जाने वाली वनस्पति की जड़ें अधिकतम गहराई तक क्यों रहती है? क्योंकि वह पानी की खोज की वजह से, पानी की प्राप्ति के लिए या पानी को प्राप्त करने के लिए वह अधिकतम गहराई तक अपनी लंबाई बढ़ाती हुई चलती है। ठीक है, तो इनकी लंबाई सबसे ज्यादा होती है। अब कुछ खास विशेषता के बारे में यहाँ पर जिक्र करूंगा मैं। सबसे पहले बात करते हैं अपन अर्ध उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति, ये कौन-कौन से क्षेत्र में भारत में देखने को मिलेगी। तो यहां पर मैं एक मैप बनाकर सारी चीजों को यहां पर दिखाना चाहूंगा। एक इंडिया का मैप ले लेते हैं, यहां पर देखिएगा, इसमें आउटलाइन मैप इसमें बना देता हूं ताकि अच्छे से विजिबल हो जाए आपको मैप भी। ये भारत की सीमाएं हैं, क्लियर हुआ। अब यहां पर देखेंगे कि 250 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है। तो यहां पर भारत में तीन प्रमुख क्षेत्र देखने को मिलेंगे। तो यहां पर मैं मेंशन कर रहा हूं कि यह पश्चिमी घाट है आपका, पश्चिमी घाट का पश्चिमी भाग मेनली आपका ये केरल का मालाबार तट हो जाता है। तो ये हो गया आपका पश्चिमी, पश्चिमी घाट, ठीक है। फिर आपका यहां पर हो जाएगा मेघालय का पठार, ठीक है। फिर आपका यहां पर ये अंडमान निकोबार है। इन क्षेत्रों में देखेंगे तो यहां पर आपको कौन सी वनस्पति देखने को मिलेगी। यहां पर मैं सभी में एक नंबर नाम लिख रहा हूं, इसका मतलब समझ जाइएगा जो पहली वनस्पति हमने पढ़ा है उसी के ये क्षेत्र हैं। तो पहली वनस्पति आपकी कौन सी थी? उष्णकटिबंधीय सदाबहार, ठीक है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार। उसके बाद सेम यही एरिया रहेगा, मेघालय का पठार तथा यहां पर आपका कौन सा हिमालय वाला क्षेत्र है? पूर्वी हिमालय, पूर्वी हिमालय प्लस मेघालय का पठार भी, ठीक है। उसके बाद ये जो क्षेत्र हो जाएगा आपका, इसे आप कहेंगे, और मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र अगर देखेंगे तो यहां पर आप देखिएगा, या मध्य क्षेत्र या बालाघाट हो गया, बालाघाट के मंडला, डिंडोरी, इधर जाएंगे तो आपका सिवनी, छिंदवाड़ा, ये वाला क्षेत्र मिलेगा यहां पर। और ये भारत का उत्तरी पूर्वी घाट, उत्तरी पूर्वी तट, यहां पर जो वनस्पति देखने को मिलेगी वो कौन सी हो जाएगी आपकी? अर्ध सदाबहार, ठीक है। फिर तीसरे नंबर पर आप देखेंगे तो आपकी है कौन सी वनस्पति? आर्द्र पर्णपाती, आर्द्र पर्णपाती। तो इसमें आपका यूपी वाला एरिया आ जाएगा, ठीक है, बिहार झारखंड वाला एरिया जाएगा, कुछ क्षेत्र आपका मध्य प्रदेश वाला आ जाएगा, ठीक है, छत्तीसगढ़ वाला रीजन आ जाएगा, ठीक है। इन क्षेत्रों में आपको, और साथ ही साथ में आपका ये मध्य हिमालय वाला क्षेत्र, यहां पर आपको कौन सी वनस्पति देखने को मिलेगी? अर्धपर्णपाती। चौथे नंबर पर भारत में सर्वाधिक विस्तारित है वो हो जाएगा आपका शुष्क पर्णपाती, शुष्क पर्णपाती। तो शुष्क पर्णपाती का विस्तार दक्षिण भारत के राज्यों में सर्वाधिक विस्तारित है। इसके बाद मध्य प्रदेश का जो ये मालवा वाला क्षेत्र है यहां पर मिलेगी, ठीक है, साथ ही साथ में ये रीवा पन्ना वाला क्षेत्र है यहां पर, राजस्थान का ये दक्षिणी वाला हिस्सा, गुजरात वाला हिस्सा, ठीक है। बाकी जहां पर सदाबहार है वहां पर भी मिलेगी, ऐसा नहीं है कि केवल यहां पर बस यही रहेगी, ठीक है। तो जहां पर आपका अन्य वनस्पति है ऊपर वाली क्रम की, ये सारी वनस्पति वाले क्षेत्र में भी मिलेगी। इसलिए हमने कहा कि जो शुष्क पर्णपाती है ये भारत में सर्वाधिक विस्तारित है, भारत में सर्वाधिक विस्तारित, ठीक है। उसके बाद पाँचवें नंबर पर यहाँ पर देखेंगे सवाना का तो मैंने चर्चा कर ही लिया कहाँ कहाँ पर है। सवाना के बाद छठे नंबर पर जो मैंने लिखा था कटीली वनस्पति, ये आपका कुछ चुटपुट एरिया होता है, एमपी में भी मिलेगी आपको। एमपी के बाद राजस्थान में सबसे ज़्यादा एरिया आपका इसमें राजस्थान में मिलेगा क्योंकि वर्षा की मात्रा कम है। फिर आप देखेंगे तो कटीली वनस्पति आपको कुछ क्षेत्र में आपको देखेंगे तो यहाँ पर उत्तरी राजस्थान वाला क्षेत्र और दक्षिणी पंजाब वाला क्षेत्र यहाँ पर भी मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद अंतिम में आपका रहेगा मरुस्थलीय। मरुस्थलीय वनस्पति जो अरावली पर्वत श्रेणी है, अरावली पर्वत श्रेणी के ये थार मरुस्थल वाला क्षेत्र और इसी के साथ में यहाँ पर आपका बांगर क्षेत्र मिलेगा। यहाँ पर आपको कौन सी मरुस्थलीय प्रकार की वनस्पति देखने को मिलेगी। एक खास प्रश्न आपका बनेगा सदाबहार वनस्पति को लेकर, इसमें जो वृक्षों की लंबाई होती है सदाबहार में, एक प्रीलिम्स का प्रश्न बन सकता है, वही मैं चर्चा कर रहा हूं। सदाबहार, सदाबहार जो वनस्पति होती है इसमें वृक्ष कैसे होते हैं वो देखिएगा। वृक्षों की ऊंचाई अधिक होने के कारण और एक दूसरे से सटे होने के कारण, अर्थात सघनता अधिक, तो यहां पर क्या हो रही है, सघनता अधिक, और सघनता अधिक होने के साथ ऊंचाई अधिक, और ये दोनों चीजें होने से धरातल पर, धरातल पर सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाता है। साथ ही साथ में कहें सदाबहार वनस्पति में ये जो वृक्ष की ऊंचाई ज्यादा हो रही है तो ऊंचाई बढ़ने के क्रम में इन वृक्षों के मध्य प्रतिस्पर्धा होती है, ठीक है, ऊंचाई के क्रम में। तो ऊंचाई, ऊंचाई के संदर्भ में प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धा देखने को मिलेगी वृक्षों के क्रम में, ठीक है। और नीचे यहां पर किसी भी प्रकार का घास नहीं देखने को मिलेगा, यहां पर घास की उपस्थिति नहीं होगी। यह सदाबहार वनस्पति की प्रमुख विशेषता है। एक और बात, यहां पर एक छोटा सा एक चार्ट बनाएंगे, समय को देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक शानदार मैं चार्ट बनाता हूं, उस चार्ट में आप एक चीज समझेंगे कि किस प्रकार से आज ये वर्गीकरण है, वर्गीकरण के साथ में हमने क्षैतिज वर्गीकरण देखा तो ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण किस प्रकार का होता है, तो ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण का एक चार्ट के माध्यम से इसको यहाँ पर कंक्लूड कर दूंगा मैं, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, एक हम चार्ट बनाते हैं, शायद इसमें इमेज, इसमें देखिएगा, मुझे चाहिए ट्रिंगल, चलिए मिल गया है चार्ट, कैसे बनेगा ये, चलिए छोड़िए, अभी तो अपन बना लेते हैं यहीं पर। ये देखिएगा, ये डायग्राम है हमारे पास। ऊपर वाला जो हिस्सा है यहाँ से, ये 900 मीटर की हाइट है, ठीक है, ये 0 सेंटीमीटर धरातल है आपका, ठीक, 900 मीटर की हाइट। उसके बाद यहाँ पर अन्य हाइट का क्रम हम देखेंगे, जैसे कि ये मध्य वाली एक लाइन बना देते हैं, ठीक है, अलग कलर से मैं यहाँ पर, इसके बाद आपका हो जाएगा, ठीक, ये आपकी हो जाएगी 1500 मीटर, ये 1800 मीटर, ये 2400 मीटर, ये 2700 मीटर, 3000 मीटर, 4000, एक सेकेंड, ये, ये हो जाएगा आपका 4000 मीटर, और इधर तो ऊपर तक है, और ये हो जाएगा आपका 3700 मीटर, ठीक है। ये हाइट है। ऐसा क्या है बताना चाह रहे हैं यहाँ पर, तो वो देख लीजिए, ये कलर तो दिख रहा होगा आपको। ये वाला जो एरिया है ये 900 मीटर से ऊपर तक का, ये आपका पूर्वी हिमालय, पूर्वी हिमालय। और ये जो हिस्सा आपको दिख रहा है ये आपका पश्चिमी हिमालय, ठीक है। यहां पर जैसे जैसे आप ऊपर की ओर आगे जा रहे हैं, ठीक है, यहां पर हम जैसे जैसे ऊपर की ओर बढ़ रहे हैं इस टाइप से, तो यहां पर तापमान में क्या हो रही है, कमी दर्ज होगी। ऊपर के क्रम में जाने पर तापमान में कमी दर्ज होगी। जबकि 900 सेंटीमीटर से नीचे धरातल की बात कर हम कर रहे हैं, तो यहां पर इस दिशा में जाने पर, कहा मैंने कहा कि अगर आप इस दिशा में जा रहे हैं तो वर्षा की मात्रा में क्या दिखेगी आपको, कमी। क्लियर हुआ? जब वर्षा की मात्रा में कमी दिखेगी तो वर्षा की मात्रा में कमी के आधार पर मैंने आपको यह कहा था कि क्षैतिज वर्गीकरण दिखता है। यहां पर आपको कौन सा वर्गीकरण दिख रहा है, क्षैतिज वर्गीकरण।
और क्षैतिज वर्गीकरण का आधार क्या होता है? वर्षा। तो इसी क्रम में आपको यहां पर वनस्पति कैसे दिखेगी? सबसे पहले सदाबहार, फिर आपको मिलेगी अर्ध सदाबहार, फिर आपको मिलेगी अर्ध पर्णपाती, शुष्क पर्णपाती, फिर मिलेगी आपको कटीली, फिर मिलेगी आपको मरुस्थलीय, सवाना, इसके पहले सवाना, सवाना, कटीली और फिर मरुस्थलीय। क्योंकि इस क्रम में आप जा रहे हैं तो वर्षा की मात्रा में कमी देखने को मिल रही है। सबसे ज्यादा वर्षा सदाबहार में, उससे कम अर्ध सदाबहार, उससे कम अर्ध पर्णपाती, फिर शुष्क पर्णपाती, फिर सवाना, फिर कटीली, फिर मरुस्थलीय। और अगर 900 मीटर से अधिक ऊंचाई की बात करेंगे तो आपको किस प्रकार की वनस्पति का विकास क्रम देखने को मिलेगा वो यहां पर मैं नाम मेंशन करूंगा, ठीक है। ये तापमान वाला मैं यहां पर लिख देता हूं, ये तापमान ऊपर जाने के क्रम में कम हो रहा है, ठीक है। यहां पर वनस्पति के हम नाम लिखेंगे, वो देखिएगा। सबसे पहले मिलेगा आपको उष्ण कटिबंधीय वनस्पति, फिर मिलेगा आपको उपोष्ण कटिबंधीय वनस्पति, फिर मिलेगा समशीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति, फिर मिलेगा आपको टेगा वनस्पति। फिर आपको इस क्षेत्र में केवल ये वाला एरिया देखिएगा, यहां पर मिलेगा आपको टुंड्रा वनस्पति। अब यहां पर एक प्रश्न जनरेट हो रहा है कि जो पूर्वी हिमालय है और पश्चिमी हिमालय है, तो पूर्वी हिमालय में कौन सी वनस्पति नहीं दिखाई देगी? तो आपको एक दिख रहा होगा टुंड्रा वनस्पति का विकास पूर्वी हिमालय में नहीं दिखाई देता है, क्योंकि ऊंचाई बढ़ने के क्रम में अधिक ऊंचाई तक भी यहाँ पर, क्योंकि न्यूनतम तापमान पर होती है, इधर हमें न्यूनतम तापमान मिल ही नहीं पाता है, ये हमें पश्चिमी हिमालय में देखने को मिलता है न्यूनतम तापमान अधिकतम ऊंचाई पर, और ये न्यूनतम ऊंचाई पर ही हमें अधिकतम, न्यूनतम तापमान मिल जाता है, इसलिए पश्चिमी हिमालय की तुलना में पूर्वी हिमालय में टुंड्रा वनस्पति का विकास नहीं दिखाई देगा। अब मैंने आपको धरातल से 900 मीटर की हाइट तक क्षैतिज वर्गीकरण बतलाया, तो इसके ऊपर का जो वर्गीकरण है, जो मैं तापमान को आधार मानकर जो बतला रहा हूं, तो ये तापमान को आधार मानकर जो वर्गीकरण बताया जा रहा है, इस वर्गीकरण को कहा जाता है ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण। ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण।
ठीक है, ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण में इस प्रकार की वनस्पति आपको देखने को मिलती है। आपसे पूछेंगे कि उष्णकटिबंधीय वनस्पति का पूर्वी हिमालय में विस्तार कहां तक होता है? 1800 मीटर तक। फिर कहेंगे उपोष्णकटिबंधीय वनस्पति का विस्तार कहां तक होता है पूर्वी हिमालय में? 2700 मीटर। समशीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति का विस्तार सैंतीस सैंतीस सौ मीटर की हाइट तक मिलेगा पूर्वी हिमालय में, और आपको 3000 मीटर के तक की हाइट में मिलेगा आपको कौन सा? पश्चिमी हिमालय में। और 4000 मीटर तक की हाइट में मिलेगा आपको टेगा पश्चिमी हिमालय में, और अंत तक मिलेगा पूर्वी हिमालय में आपको टेगा वनस्पति। टुंड्रा वनस्पति 4000 मीटर की बाद तक मिलेगा, लेकिन आपको पूर्वी हिमालय में टेगा वनस्पति देखने को नहीं मिलेगी। अब यहां पर मैंने सिर्फ आपको ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण में हिमालय का वर्गीकरण आपको बतलाया है। तो क्या दक्षिण भारत में या प्रायद्वीपीय भारत में पर्वत श्रेणियां नहीं है? वहां पर भी है। तो वहां पर सिंगल एक प्रश्न आपका जनरेट होगा जिसका नाम होगा सोलाश वन। ये सोलाश वन कहां पाए जाते हैं यही आपसे पूछा जाएगा, या ज्यादा हो सके तो आपसे पूछेंगे कि सोलाश वन किस प्रकार की वनस्पति है। यह प्रश्न आपका प्रायद्वीपीय पठार या दक्षिण भारत से प्रश्न बन सकता है। ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण की जो मैं बात कर रहा हूं, तो ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण में दो वर्गीकरण आता है। ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण आधार क्या होता है? तापमान। और ऊंचाई कहां से मापी जाती है? 900 मीटर से ऊपर देखा जाएगा। तो इसके हमने दो वर्ग देखे, एक हो जाएगी आपकी हिमालयी वनस्पति और दूसरा दक्षिण भारत के पर्वतीय क्षेत्र क्षेत्र की वनस्पति। हिमालय की हमने देख लिया, अभी इसी चार्ट में देखा है। यहाँ पर हिमालय की वनस्पति मैंने पूर्वी और पश्चिमी हिमालय को तुलना करके बताया कि किस ऊंचाई पर कौन सी प्राकृतिक वनस्पति देखने को मिलेगी, और यह तापमान के आधार पर ऊंचाई बढ़ने के क्रम में 900 मीटर के बाद, क्योंकि 900 मीटर के बाद आप क्या देखेंगे, वर्षा की मात्रा, वर्षा की मात्रा के आधार पर यह क्षैतिज वर्गीकरण हो जाएगा, और 900 मीटर के ऊपर आपका ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण जो ऊंचाई में वृद्धि के साथ तापमान में कमी दर्ज हो रही है। तो यहाँ पर हमने एक वर्गीकरण जो आपका दक्षिण भारत का पर्वतीय क्षेत्र है, यहाँ पर देखेंगे तो इनकी औसत ऊंचाई क्या होती है, कम होती है। औसत ऊंचाई कम होने के कारण यहां पर केवल दो प्रकार की वनस्पति का विकास होता है। एक हो जाएगा आपका उष्णकटिबंधीय और एक हो जाएगा आपका शीतोष्णकटिबंधीय।
ठीक है, तो शीतोष्ण कटिबंधी जो वनस्पति होती है <clears throat> जो आपको कहां कहां पर मिलेगी? नीलगिरी, नीलगिरी, अन्नामलाई, कार्डेमम, इन पर्वत श्रेणी में जो शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति पाई जाती है उसी को कहा जाता है सोलाश वन। ठीक है, कहां पाए जाते हैं? अगर आपके सारे विकल्प आ गए तो नीलगिरी भी दे दिया, अन्नामलाई भी दे दिया, कार्डामम भी दे दिया, और एक और नाम लिख देता हूं मैं शेवराई। ठीक है, ये सारे नाम दे दिए। तब फिर आप एक को टिक करना है तो किसको करेंगे? नीलगिरी को। ठीक है, नीलगिरी में सर्वाधिक आपको सोलाश वन देखने को मिलेंगे, तो आंसर क्या होना चाहिए? नीलगिरी। लेकिन आप मेंस में लिखेंगे तब आप सोलाश वन के बारे में जिक्र कर रहे हैं तो आप कहेंगे कि दक्षिण भारत के पर्वतीय क्षेत्र में जो ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण देखने को मिलता है तो उस ऊर्ध्वाधर वर्गीकरण में दक्षिण भारत की प्रमुख पर्वत श्रेणियां हैं नीलगिरी, अन्नामलाई, कार्डेमम, शोलाश, सेवराई, इन सभी में सोलाश वन पाए जाते हैं। और ये किस प्रकार के वन है? शीतोष्ण कटिबंधीय प्राकृतिक वनस्पति प्रकार के। ठीक है, तो ये दो प्रकार के वर्गीकरण देखने को मिलेगा आपको दक्षिण भारत के पर्वतीय क्षेत्र में, क्योंकि अधिकतम औसत ऊंचाई नहीं है। औसत ऊंचाई कितनी हो जाएगी? अधिकतम यहाँ पर 2000 से ऊपर अधिकतम ऊंचाई नहीं जाएगी, तो लगभग यहाँ पर एवरेज 1500 से 2000 माना जाता है। तो 1500 से 2000 तक आप देखेंगे तो इसी चार्ट में आ जाइए, ये चार्ट मैंने बनाया है, तो लगभग आपका 2700 तक कहाँ की है उपोष्ण कटिबंधीय वनस्पति, तो मैंने दो नाम तो वहां पर इंक्लूड कर ही दिया, पर वहां पे ना तो आपको समशीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति मिलेगा, न टेगा न टुंड्रा। तो आप पूछ लेंगे दक्षिण भारत के पर्वतीय क्षेत्र में किस प्रकार की ऊर्ध्वाधर प्राकृतिक वनस्पति नहीं पाई जाती है, तो समशीतोष्ण भी नहीं, टुंड्रा भी नहीं, टेगा भी नहीं। ठीक है, पश्चिमी हिमालय में कौन सी पाई जाती है जो पूर्वी हिमालय में नहीं होगी, वो हो जाएगी टुंड्रा, और कौन सी जो पूर्वी हिमालय में नहीं होगी वो भी टुंड्रा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका यह एक पूरा वर्गीकरण मैंने वनों से संदर्भित या फिर प्राकृतिक वनस्पति के संदर्भ में आपने देखा, वनस्पति क्या है, प्राकृतिक वनस्पति क्या है, एक वर्गीकरण के आधार पर मैंने बतला दिया। कल की क्लास में मैं आपको वन स्थिति रिपोर्ट के बारे में चर्चा करते हुए सीधा एक टॉपिक पढ़ाऊंगा, वो हो जाएगा आपका ऊर्जा संसाधन। ऊर्जा संसाधन, तो ऊर्जा संसाधन वाले टॉपिक को हम कल वनस्पति रिपोर्ट देखेंगे अपन, वन स्थिति रिपोर्ट। ठीक है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट लेटेस्ट डाटा की चर्चा करेंगे। प्रारंभिक परीक्षा में करंट से संबंधित क्वेश्चन बन सकता है, तो उसकी चर्चा करने के बाद सीधा अपन ऊर्जा संसाधन में इंटर कर जाएंगे। तो आज की क्लास में हमने प्राकृतिक संसाधन के बारे में पढ़ा। तो आज के लिए इतना ही, आज की क्लास को यहीं पर वाइंड अप करेंगे। मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।